और सबसे बड़े धन्यवाद के पात्र है हमारी जनता, जिन्होंने बढ़ चढ़कर लोकतंत्र के इस महापर्व को सेलिब्रेट किया और बम्पर वोटिंग की है। भावना हमारी सहयोगी दिल्ली से हमारे साथ है। भावना से कई सवाल है, एक एक करके सवाल लेते हैं। आयुष, सबसे पहला भावना, चुनाव संपन्न हो गए, चुनाव संपन्न होने के बाद अब किसके पाले में कितनी सीटें आ रही हैं, किसके हाथों में सत्ता की चाबी जा रही है, इसको लेकर दावे शुरू हो गए। प्रशांत किशोर ने अलग बात कही है, आप इंडी गठबंधन को कवर करी थी बैठक को, मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा 295 सीट। चंपई सोरेन से भी आपने 1-to-1 interview किया, उन्होंने कहा कि 10 सीट हम जीत रहे हैं Jharkhand में, तो कितना दम है इन दावों में?
देखिए, अभी आपको बता दूं कि Exit Poll का जो पिटारा है वो बस अब खुल ही रहा है और ऐसे में जनता की तरफ से जो एक सर्वे निकल कर आया है, Exit Poll उसे कहा जाता है, और लेकिन वोटिंग की बात करते हैं तो वो थोड़ा अलग हो जाता है।
जी।
ऐसे में एक सर्वे होना और एक वोटिंग होना दोनों में अंतर होता है, लेकिन कहीं ना कहीं दोनों ही बातें इस तरफ इशारा करती है कि एक जीत का सहरा पहनाती है तो दूसरा जो है कहीं ना कहीं पार्टी की हिम्मत को और बढ़ावा देती है। और अभी देखा जाए तो 1 तारीख है आज, कल 2, परसों 3 और फिर जो सबसे महत्वपूर्ण दिन जिसका सभी लोग इंतजार कर रहे हैं, खासकर कि विपक्षी पार्टियां और सत्ता पार्टियां, कि उस 4 तारीख के दिन जो Exit Poll के नतीजे हैं उनसे कितना मिलता जुलता वोटिंग का अगर हम बात करें तो परिणाम निकलते हुए नजर आएगा। लेकिन बहरहाल, क्योंकि अगर मैं आज की बात करूं, आज हम सुबह से कवरेज कर रहे थे इंडिया ब्लॉक गठबंधन की बैठक की, 2.5 घंटे तक बैठक चली। मल्लिकार्जुन खड़गे जो कि कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष है वो बाहर आते हैं, बाहर आने के बाद वो मीडिया से रूबरू होते हैं, मीडिया से रूबरू होने के बाद कई तथ्यों को सामने रखते हुए नजर आते हैं। उनका कहना है कि 295 सीटें जो है ऑल ओवर इंडिया गठबंधन लेकर नजर आ रहा है। लेकिन शारिक, एक बात और समझ लीजिए, टीएमसी के लीडर नदारत रहते हैं, टीडीपी के लीडर नदारत रहते हैं, यहां तक कि पीडीपी की महबूबा मुफ्ती भी जो कि लीडर है बड़ी, वो भी नदारत रहती है। यानी कि तीन बड़ी पार्टियां, तीनों बड़ी पार्टियों के लीडर नदारत। कई पार्टियों के जो लीडर है उन्होंने इस तरीके का जो है वक्तव्य दिया कि वो इसीलिए मौजूद नहीं रह सकते क्योंकि आज वोटिंग का दिन है। लेकिन अब शारिक, एक बात और समझनी पड़ेगी कि जहां एक तरफ आज वोटिंग के दिन की बात की जा रही है तो वहीं दूसरी तरफ कई और भी दूसरी पार्टियां हैं जिसमें पीडीपी भी है, टीडीपी भी है, उनके लीडर जो है आज क्यों नदारत नजर आए?
जी।
क्योंकि विपक्ष की एकजुटता का एक तरीके का एक समर्थन है। फिर मल्लिकार्जुन खड़गे का बाहर आना, मीडिया को संबोधित करते हुए ये कहना कि जो ये जनता का सर्वे है वो हम आपको बता रहे हैं 295 और बाकी जो राजनीतिक सर्वे है उस पर हम बातचीत नहीं करेंगे। यहाँ तक कि एक बात और नजर आई कि Exit Poll के ऊपर विपक्ष का कोई भी नेता अपना बयान नहीं देगा। शारिक, ये बात भी आज मल्लिकार्जुन खड़गे ने बातों ही बातों में कह दी है कि Exit Poll के ऊपर कोई रुझान विपक्ष की तरफ से नहीं आएगा। यानी कि आप ये मान के चलिए कि अगर पत्रकार इस बात का इंतजार कर रहे हैं।
बिल्कुल भावना, तो अब एग्जिट पोल कुछ ही देर में सामने आने जा रहा है और अब आकलन लगेगा कि किसने कितना दावा किया और वो दावे कितना धरातल पर सच साबित होते नजर आएंगे। भावना, हम आपसे एक बार फिर जुड़ेंगे। तो आज हम चर्चा कर रहे हैं सातों चरण पे जो मतदान हुआ है उसके बारे में। हालांकि शांतिपूर्ण ढंग से मतदान संपन्न हुआ, चुनाव आयोग साधुवाद के पात्र है, पुलिसकर्मी बधाई के पात्र है, क्योंकि जो मेहनत इस प्रचंड गर्मी में तमाम मतदान कर्मियों ने किया है उसका नतीजा है कि बम्पर वोटिंग हुई और शांतिपूर्ण ढंग से मतदान संपन्न हुआ। 7 सीटों पर मतदान संपन्न हुए। मतदान संपन्न होते ही दावों की बौछार शुरू हो गई है। हमारे साथ हमारे सहयोगी भावना बनी हुई है, हम उनका रुख करेंगे। भावना, देखिए जहां इंडी गठबंधन की बैठक होती है, एक तरफ मल्लिकार्जुन खड़गे जो कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष, उनका कहना है कि 295 पार, लेकिन मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने बड़ा दावा किया है कि हम 10 सीटों पर Jharkhand में जीत हासिल करने जा रहे हैं।
बिल्कुल आपने सही कहा, हमने भी मुख्यमंत्री चंपई सोरेन का साक्षात्कार किया था और साक्षात्कार के दौरान उन्होंने इस बात का जिक्र किया है कि 10 सीटों को हम जीतने जा रहे हैं। अब आप ये सोचिए कि वो कौन सी ऐसी 10 सीटें हैं जिसको लेकर मुख्यमंत्री दावा ठोक रहे हैं, तो इसके बारे में भी सोचना पड़ेगा। और वो कौन सी ऐसी 4 सीटें हैं जो वो सत्ता पक्ष को दे रहे हैं कि इस पर सत्ता पक्ष जीतेगा, और 10 सीटें ऐसी है जिस पर इंडिया गठबंधन जीतने जा रहा है। फिलहाल ये सवाल है और ये सवाल का जवाब चंपई सोरेन जी बेहतर दे पाएंगे। लेकिन उन्होंने जाते जाते जरूर कहा News11 Bharat से बातचीत करते हुए कि 10 सीटों पर हमारा दावा है और 10 सीटों पर हम जीतने जा रहे हैं। यानी कि इंडिया गठबंधन जहां शुरुआत में पहले 14 सीटों का आकलन कर रहा था, अब वहीं वो 4 सीटें आखिर कहां गायब होगी और 10 सीटों पर बात हो रही है, लेकिन वो 10 सीटें कौन सी है। और ऐसे में जब मल्लिकार्जुन खड़गे जब बाहर निकलकर मीडिया से रूबरू होते हैं तो वो 295 सीटों का आकलन लगाते हैं। अब सवाल ये उठता है कि ऐसी वो कौन सी 295 सीटें हैं जिसके ऊपर इंडिया गठबंधन बढ़त बनाता हुआ नजर आ रहा है। ये अपने आप में कई तरीके के सवाल है जिसका जवाब इंडिया गठबंधन के नेता ही दे पाएंगे। और ऐसे में जनता का रुझान भी इस पर एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा, क्योंकि मल्लिकार्जुन खड़गे का कहना था कि जनता के रुझान के जरिए ही आप जान पाएंगे कि जनता क्या कहना चाहती है, लेकिन एक राजनीतिक सर्वे के आधार पर इसको जानना नामुमकिन सा है। यानी कि कहीं ना कहीं बातों ही बातों में वो Exit Poll को राजनीतिक सर्वे बताते हुए जरूर नजर आए हैं। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि 10 सीटों पर मुख्यमंत्री चंपई सोरेन का दावा, क्या उनकी ये ग्राउंड रिपोर्ट है जो वो बताते हुए नजर आ रहे हैं, या उन्होंने भी कोई सर्वे कराया, या फिर उन्होंने जनता का रुझान देखा, या वोटिंग परसेंटेज उनको समझ में आया? ये तमाम चीजें मुख्यमंत्री बेहतर जवाब दे पाएंगे। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि आखिर वो 4 सीटें ऐसी कौन सी है जिसको वो बीजेपी के खाते में डालते हुए नजर आ रहे हैं, एनडीए के खाते में डालते हुए नजर आ रहे हैं। अब बात आती है 295 सीटों की, जिसके लिए मल्लिकार्जुन खड़गे कह रहे हैं कि हम सरकार बनाते हुए नजर आ रहे हैं, इंडिया गठबंधन सरकार बनाते हुए नजर आ रहा है और 295 तक का आंकड़ा पार होगा। यानी कि बहुमत के आंकड़े के लिए आप मानिए तो 272 का जो है रुझान चाहिए होता है। ऐसे में 295 का मतलब ये है कि इंडिया गठबंधन कहीं ना कहीं एक काउंटिंग मेथड लगा रहा है जिसके तहत उन्होंने 295 का डाटा बताया। लेकिन वहीं अगर आप बीजेपी और एनडीए की बात करेंगे तो वो भी 400 का डाटा बता रहे हैं। अब आखिर ये भी जवाबदेही जो है कहीं ना कहीं बीजेपी के नेताओं की है कि आखिर वो कौन सी सीटों पर मजबूत दावेदारी कर रहे हैं, जिससे उनका 400 सीटों का समीकरण बन रहा है। और वहीं इंडिया गठबंधन के नेताओं से भी ये सवाल पूछना लाजमी है कि आप कौन सी सीटों पर दावा कर रहे हैं जिसके कारण आप 295 सीटें अपने खाते में डालते हुए नजर आती है।
ये आंकड़े रह जाएंगे भावना, 4 तारीख तक ये बयानों में सिर्फ आंकड़े के रूप में रहेंगे।
आप सब।
सीट वाइज अगर पूछ लीजिएगा तो शायद दोनों ही तरफ, पक्ष विपक्ष दोनों ही तरफ बताने में असमर्थ रहेंगे। और जो आपने कहा, मुझे भी बहुत ज्यादा इंटरेस्ट है मुख्यमंत्री चंपई सोरेन के बयान के बाद कि आखिर वो चार सीट कौन सी है जो एनडीए के पक्ष में जा रही है, चंपई सोरेन जिस पर हार स्वीकार कर रहे हैं कहा जाए एक तरह से।
जी बिल्कुल।
तो बने रहेगा भावना। एक बार श्रीकांत का रुख कर लेते हैं। श्रीकांत, मुझे पता है कि प्रचंड गर्मी में आप लोगों ने आज दिन भर रिपोर्टिंग की है, आप बहुत थक चुके हैं, लेकिन आखिरी वक्त लेंगे आपका, उसके बाद आप रिफ्रेशमेंट के लिए चले जाइएगा। श्रीकांत, चुनाव संपन्न हो गया, तमाम लोग धन्यवाद के पात्र हैं और आप जो हमारे योद्धा हैं रिपोर्टर्स, वो भी धन्यवाद के पात्र हैं कि इस चिलचिलाती धूप में भी आप लोग डटे रहे हर बूथों से और घंटों धूप में खड़े होकर रिपोर्टिंग की है। सवाल आपसे यह है श्रीकांत कि दावों का सिलसिला शुरू हो गया। मल्लिकार्जुन खड़गे 295, प्रशांत किशोर ने कहा कि 300 अकेले बीजेपी को आ रही है। चंपई सोरेन जो मुख्यमंत्री हैं उन्होंने कहा कि 10 सीटें हम जीत रहे हैं Jharkhand में, 4 सीटें कौन सी नहीं जीत रहे वो नहीं बताए। किस रूप में आप देख रहे हैं, अगर जिन जिन क्षेत्रों में आप गए हैं रिपोर्टिंग करने के लिए, कौन से वो मुद्दे हैं जिसको लेकर आपको लग रहा है कि कहीं पर एनडीए मजबूत है, और क्योंकि एक पत्रकार का अपना आकलन होता है और इंडी गठबंधन मजबूत है, उस हिसाब से हम चाहेंगे आपका राय क्या उस सीट पर?
जी देखिए शारिब, निश्चित तौर से अब चुनाव का दौर खत्म हो चला है। अब दावों का दौर जारी होगा कि हमें कितनी सीटें आ रही हैं।
हम्म
सबसे पहले अगर हम बात करें एनडीए की, तो एनडीए ने कुल, भाजपा ने 13 सीट पर और एक सीट पर आजसू, यानी कि कुल 14 सीट पर चुनाव लड़ा था।
हम्म हम्म
पिछले बार 11 सीट भाजपा को आई थी और एक सीट आजसू को आई थी, 12 सीट। वहीं अगर हम बात करें तो 2 सीटों पर इंडिया अलायंस ने विजय हासिल किया था। इस बार 7 सीट पर कांग्रेस ने चुनाव लड़ा है, 5 सीट पर Jharkhand मुक्ति मोर्चा और एक एक सीट पर राष्ट्रीय जनता दल और माले ने चुनाव लड़ा है।
हम्म हम्म
कई स्थानों पर हमने देखा इस चुनाव कवरेज के दौरान जहां पे सीधा मुकाबला रहा है और बिल्कुल कड़ा मुकाबला रहा है। भाजपा के कई प्रत्याशियों को सीधी टक्कर मिली है। भले ही लोग बोल रहे हो कि एक तरफा हवा है, लेकिन निश्चित तौर से परेशानियां बढ़ी हैं, जिसका कारण था कि एक और अगर आप देखेंगे तो कल्पना सोरेन के नेतृत्व में इंडिया अलायंस ने भी अपना पूरा पसीना बढ़ाया।
हम्म हम्म
कल्पना सोरेन स्टार प्रचारक के रूप में थी, उन्होंने हर एक छोटे छोटे प्रखंड हो या बड़े इलाके हो उनमें जम के प्रचार किया। वहीं भाजपा की अगर बात करें तो केंद्रीय नेताओं से लेकर राज्य के नेता हो, चाहे बगल राज्य के नेता हो, सारे नेताओं को उतार दिया गया था फील्ड में बैटिंग करने के लिए, ताकि रन में कमी ना हो। अब रन कितने बने हैं वो तो 4 तारीख शाम को ही दोपहर से रुझान आने लगेंगे, लेकिन निश्चित तौर पर अगर संथाल की आप बात करेंगे तो संथाल के जो भी सीट पर आज हमने आकलन किया वहां पर सीधा मुकाबला है, सीधा टक्कर है। कुछ इलाकों में अगर आप देखेंगे, जैसे गिरिडीह लोकसभा को ले लीजिए, राजमहल लोकसभा को ले लीजिए, तो कहीं कहीं निर्दलीय प्रत्याशियों ने
आज News11 Bharat आपको सबसे सटीक Exit Poll बताएगा। Exit Poll बताने से पहले हम चर्चा करेंगे जब जो मतदान अब तक हुए हैं Jharkhand में 14 सीटों पर कौन रेस में आगे रहा, कौन पीछे रहा, कौन कौन से मुद्दे हावी रहे, और इन तमाम मुद्दों पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ श्रीकांत हमारे संवाददाता बने हुए हैं। श्रीकांत, देखिए आप तमाम मुद्दों से रूबरू हुए, जनता के बीच पहुंचे आप, कौन कौन से ऐसे मुद्दे रहे जिसमें प्रत्याशियों को लग रहा था कि नहीं हम इस मुद्दे को लेकर रेस में आगे निकल रहे हैं, लेकिन कुछ प्रत्याशियों को लग रहा था इस मुद्दे को लेकर हम पिछड़ सकते हैं?
जैसे कि निश्चित तौर पर अगर आप मुद्दों की बात करेंगे तो मुद्दे आज भी वही हैं। अगर जनता की नजर से देखेंगे तो बुनियादी सुविधाओं के लिए ही आज अगर Jharkhand की जनता है वो लगातार जो है दो चार हो रही है। सबसे बड़ा दुर्भाग्य कहिए, विडंबना कहिए, राज्य बनने के लगभग 24 साल बाद भी सड़क, बिजली, पानी, स्वास्थ्य है। संथाल के इलाकों में हम घूमे, वहां रोजगार के नाम पर कोई सुविधा नहीं है। देवघर के कुछ इलाकों की अगर हम बात छोड़ दें तो जो भी संथाल का अलग का इलाका है वहां पर रोजगार को लेकर परेशानी है। कई इलाकों में लोग अभी भी गंदा व दूषित पानी पीते हैं। कई इलाकों में इलाज के लिए लोगों को बंगाल जाना पड़ता है। वहीं कोयलांचल आते आते ये सारे मसले चेंज हो जाते हैं। मजदूरी का मसला है, पलायन का मसला है, लेकिन पलायन Jharkhand के हर एक जिले में सबसे बड़ी समस्या है। रोजगार यहाँ, कोयला यहाँ, अबरक यहाँ, खनन के लिए पूरे देश में मशहूर Jharkhand, लेकिन यहाँ के लोग पलायन कर जाते हैं। एक वोटिंग ट्रेंड्स कम होने का यह भी कारण है कि एक लोकसभा में अगर आप देखिएगा 15 लाख के आसपास में वोटर हैं, तो उसमें लगभग 1.5-2 लाख वोटर तो बाहर रहते हैं प्रदेश में। अगर वो भाड़ा लगाकर आएंगे जाएंगे तो ये भी एक परेशानी है। लेकिन इन सब परेशानियों के बीच में अगर दूसरा ट्रेंड अगर आप देखते हैं तो शहरी क्षेत्र में वोटिंग कम हुई है, लेकिन ग्रामीण इलाकों में बम्पर वोटिंग हुई है। हम जिन जिन ग्रामीण इलाकों में गए वहां लोग लगभग 100, 150, 200 की लाइन में खड़े हैं और उनका कहना है कि वो वोट करके ही जाएंगे। एक बार जो वो बूथ में पहुंच चुके हैं तो वोट, ये भी एक महत्वपूर्ण पॉइंट है कि आखिर ग्रामीण वोटर किसके साथ है, या फिर इंडिया अलायंस के दावे में दम दिखेगा इस बार, या फिर भाजपा अपनी 12 सीट बचा पाएगी, या इस बार इंडिया अलायंस हावी हो जाएगा। कोई भी प्रत्याशी अगर सीधे तौर पर खुल के कैमरे के सामने कुछ भी कह ले, लेकिन कांटे की टक्कर है। आप चाहे कोयलांचल की बात कर लें, संथाल की बात कर लें, उत्तरी छोटा नागपुर बात के क्षेत्र की बात कर लें, इक्का दुक्का सीट को छोड़ दीजिए जहां पर निर्दलीय प्रत्याशियों ने मैदान को रोचक बना दिया। जैसे गिरिडीह लोकसभा में तो अंतिम दौर आते आते जो निर्दलीय प्रत्याशी थे जयराम महतो, उन्होंने लड़ाई को रोचक कर दिया। लेकिन अभी भी वहां पर देखा जा रहा था कि लड़ाई सीधे तौर पर Jharkhand मुक्ति मोर्चा और आजसू में है, जो कि एक तरफ इंडिया अलायंस और इंडिया अलायंस है। अब देखना यह है सबसे महत्वपूर्ण बात, जहां पे त्रिकोणीय मुकाबला था कि आखिर जो निर्दलीय प्रत्याशी हैं वो किसको माइनस की ओर ले जाते हैं और किसको प्लस की ओर ले जाते हैं, यानी कि जो विधानसभा उनके अंतर्गत आते हैं उन विधानसभाओं में ट्रेंड क्या रहा।
त्रिकोणीय बनाते हुए नजर आया। गिरिडीह का आपने जिक्र किया है श्रीकांत, गिरिडीह से आप रिपोर्टिंग कर रहे हैं। चलिए 3 सीट के बात कर लेते हैं जहां पर हालांकि त्रिकोण और लोहरदगा में बन रहा है, लेकिन अभी आपने रिसेंटली जहां से रिपोर्टिंग की है वहां पर गोड्डा की बात की जाए या फिर राजमहल की बात की जाए, राजमहल में लोबिन हेम्ब्रोम है, गोड्डा में अभिषेक आनंद झा है, और इधर जहां से आप रिपोर्टिंग करते हैं वहां से टाइगर जयराम चुनावी मैदान में थे। किस रूप में देखते हैं, क्योंकि मैक्सिमम सीट पर श्रीकांत इस बार का जो ट्रेंड है चुनाव का 1-to-1 fight देखने को मिली है, या तो एनडीए उम्मीदवार है या फिर इंडिया अलायंस का उम्मीदवार है, 1-to-1 fight है, और हार जीत का हर सीट पर इस बार जो मार्जिन है वो भी कम होने वाला है, ये तो तय है। जीतेगा कौन हारेगा कौन ये 4 जून को पता चलेगा। तो मैक्सिमम सीट पर जहां ये सिचुएशन है कि इंडी और इंडिया के बीच में मुकाबला, वहां पर जो त्रिकोण बनता नजर आया, किस रूप में देखा जाए, जनता कितना डाइजेस्ट कर पाई है जहां जहां ये त्रिकोण बना है?
देखिए, निश्चित तौर पे नए चेहरे जब मैदान में आते हैं तो लड़ाई रोचक हो जाती है।
हम्म
और सबसे बड़ी बात आपने कही है कि जो भले अगली बार या बीते वर्षों में जो भी आंकड़ा रहा हो जीत के मार्जिन का, लेकिन इस बार जीत का मार्जिन घटकर कहीं कहीं तो विधानसभा में यह अंदाजा लगाया जा रहा है कि 15 से 20-25 हजार तक आ जाएगा, कहीं 50,000। शायद ही कोई बोल पा रहा है कि हम लाख पार के मार्जिन से जीतेंगे।
हम्म हम्म
निश्चित तौर से जयराम महतो की बात कर लीजिए या लोबिन हेम्ब्रम की बात कर लीजिए या अभिषेक झा की बात कर लीजिए, इन सारे प्रत्याशियों ने खेल के मैदान को रोचक बनाया।
हम्म
जनता के बीच में एक तीसरे चेहरे के रूप में कहीं ना कहीं चर्चा अगर हम कर रहे हैं तो निश्चित तौर से चर्चा तब हो रही है जब वो मैदान में है। और सबसे बड़ी बात, एक और प्लस फैक्टर आप देखिए शारिद, गिरिडीह लोकसभा की बात कीजिए तो 6 विधानसभा आते हैं।
हम्म हम्म
6 विधानसभा में से 4 विधानसभा इंडिया अलायंस के पास है, 2 विधानसभा में एनडीए के विधायक हैं। तो क्या 4 विधानसभा के जो विधायक हैं, क्या उनके वोट सुरक्षित हैं इस चुनाव में? ये लिटमस टेस्ट है, क्योंकि नवंबर में विधानसभा का चुनाव है।
हम्म
ये ट्रेंड सेट करेगा और ये बताएगा कि क्या उनके पक्ष में भी जनता है या उनके विरोध में जा रही है जनता।
जी बिल्कुल।
तो ये उनकी भी जिम्मेवारी है, पार्टी की ओर से भी प्रेशर है कि आप विधायक हैं उस इलाके से अधिक से अधिक वोट निकाल कर लाइए। खैर ये तो 4 तारीख को मालूम चलेगा। उसी तरीके से आप दुमका की बात कर लें, दुमका में सीधी लड़ाई है 1-to-1।
लेकिन अगर बात कर ले जनता के मिजाज की, तो जैसे चुनाव बदलता है, मुद्दे बदलते हैं, जनता का मिजाज भी बदल जाता है। 2019 का अगर जिक्र करें तो बीजेपी को भरपूर आशीर्वाद मिला था, एनडीए को भरपूर आशीर्वाद मिला था, लेकिन जैसे ही विधानसभा चुनाव आया, मुद्दे बदले, जनता का मिजाज भी बदल गया। श्रीकांत।
जी देखिए, भाजपा के जो भी प्रत्याशी हैं, ऐसे बोलने में पत्रकार के नाते कोई गुरेज नहीं है कि उन्होंने सीधी जो लड़ाई है वो लड़ी है तो नरेंद्र मोदी के नाम पर लड़ी है। लेकिन अगर इंडिया अलायंस की Jharkhand में बात करें तो कल्पना सोरेन यहां पर मैदान में नए चेहरे, नए नेता के रूप में उभर कर आई और उन्होंने सीधा मुकाबला दिया है, सीधा टक्कर दिया है और लगातार वो फील्ड में रही हैं। लेकिन अगर आप संथाल की बात करें तो ये ट्रेंड सेट कर देगा कि संथाल में आदिवासी समाज किसके साथ है तीनों सीट में, ये बातें निकलकर सामने आ जाएंगी। और जीत का मार्जिन हम लगातार ये भी बता रहे हैं अपने दर्शकों को कि जो जीत का मार्जिन है, भले दावे जो भी करे राजनीतिक दल, लेकिन जीत का मार्जिन बहुत कम आ जाएगा और बहुत नजदीकी फाइट है। आप धनबाद लोकसभा की ही बात कर लीजिए या फिर गोड्डा लोकसभा, जहां पे इतने सारे लोग कहते हैं विकास के काम हुए हैं, वहां पे भी लोग बता रहे हैं कि निश्चित तौर से 1-to-1 मुकाबला था, लेकिन तीसरे प्रत्याशी ने आके मैदान को रोचक बनाया। दुमका की बात कर लें, आज हमने दुमका में पूरा दिन बिताया है और दुमका में कोई ये नहीं कह सकता कि दुमका के दिल में एक तरफा कोई है।
जी
दुमका में नेक टू नेक फाइट है।
जी, इस बार आकलन करना जनता के मिजाज को बहुत टफ हो गया श्रीकांत।
भारत।
जिस तरह से साइलेंट रहे हैं वोटर्स और एग्रेसिव हुए हैं तो सिर्फ मतदान करने में, ये परसेंटेज बता रहे हैं। श्रीकांत, ब्रेक के लिए रुक रहे हैं, ब्रेक के पार एक सवाल आपसे है, ये जानने की कोशिश करेंगे कि संताल से आप रिपोर्टिंग कर रहे हैं, संताल ने इस बार कितना मिस किया है हेमंत सोरेन को, कितना मिस किया है गुरुजी को, और कल्पना सोरेन के मैदान में आने से कितना, हम उस सवाल के साथ आपके पास आएंगे। लेकिन एक महत्वपूर्ण खबर है जो अपने दर्शकों को जिससे रूबरू कराना है, वो खबर आपके टेलीविजन स्क्रीन पर अब से कुछ ही सेकंड में फ्लैश होगी। बहुत महत्वपूर्ण खबर है, कहीं जाइएगा मत, स्विच मत कीजिए। ये महत्वपूर्ण खबर, तमिलनाडु और पुडुचेरी का Exit Poll.
तो बड़ी खबर इस वक्त की, तमिलनाडु और पुडुचेरी का Exit Poll सामने आ गया है। बीजेपी को 1 से 3 सीट का अनुमान है। इस वक्त की बड़ी खबर, कांग्रेस को 8 से 11 सीट का अनुमान,
1 से 3 बीजेपी और कांग्रेस 8 से 11।
इंडी गठबंधन को 36 से 39 सीट का अनुमान तमिलनाडु और पुडुचेरी को मिलाकर लग रहा है। तो इस वक्त की बड़ी खबर, अब धीरे धीरे Exit Poll आना शुरू हो गया है। सबसे पहले शुरुआत दक्षिण भारत से, तमिलनाडु और पुडुचेरी का Exit Poll सामने आ गया है। बीजेपी को 1 से 3 सीट मिलने जा रही है।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। News11 Bharat, सच है तो दिखेगा।